प्रेगनसी कंसीव करने के लिए जितना मेल के सेल्स इंपॉर्टेंट है उतना ही फीमेल का जो अंडा है जिसे हम लोग अंडानू बोलते हैं उसकी भी क्वालिटी का अच्छा होना ज़रूरी है बहुत सरी महिलाओं के मन में एक सवाल होता है कि जैसे जैसे वो एज करती है 35 साल 40 साल के बाद जब लो एमज की समस्या हो जाती है तो उसमय प्रेगनसी कंसीव करना एक मुसीबत बन सकती है लेकिन मैं आपको यही ढाड़स बताना चाहती हूँ कि सिर्फ और सिर्फ आपकी लो एमज से आप ये कभी भी डिसाइड ना करें कि आपकी प्रेगनसी बिल्कुल नहीं रुकेगी या फिर हिल्दी प्रेगनसी नहीं रुकेगी आपकी pregnancy स्टिल रुख सकती है क्योंकि आपको बहुत सारे अंडों की जुरत नहीं है सिर्फ एक अगर स्वस्त अंडा अगर आपके लिए प्रिपेर हो जो की pregnancy के लिए आपको conceive करा सके वो अंडा आपकी लिए important है और अगर आपके low AMH है यानि कि आपके शर्र में अंडे का reserve अगर कम हो रहा है उस टैम पे भी आप अपने diet के उपर कुछ चीजों की धान में रखती है या आप बहुत सरे चीजे include करती है और कुछ ऐसी चीजे हैं जो की unwanted है उसको remove करती है तो अंडे की quality जो बची हुई है वो improve हो सकती है क्योंकि जितने भी number बचे हो जाए वो कम ही संख्या में बचे हो आगर उनकी गुणवत्ता अच्छी है तो उससे भी pregnancy conceive किया जा सकता है वीडियो काफ इंफर्मेटिव है प्ली शुरू से ले किलाश तक जरूर देखेगा नमस्कार दूस्तु मेरा नम हर्शिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल twins my world पे बहुत बहुत स्वागत है बेसिकरी होता क्या है कि जब अंडे की quality की बात आती है तो सबसे पहले आपको diet का ख्याल रखना है उसमें से भी protein का आपको ज़रूर ध्यान रखना है क्योंकि protein यूगत जो चीज़ी अगर आप लेती है उससे आपके अंडे की quality बिल्कुल natural तरीके से आपकी improve होती है चाहिए वो milk के cells की quality हो या फिर अंडानों की बात कीर करें हो मैंने तो आपके protein का intake काफी अच्छा होना चाहिए तो protein के जितने भी sources हैं आपको ज़रूर लेनी चाहिए दूसरा एक फल काफी ज़दा प्रचलित है आपको पता है avocado avocado को एक superfood की रूप में consider किया जाता है अगर आप avocado भी दिन भर में एक avocado या दो दिन पे एक avocado भी अगर आपने लिना है स्टार्ट कर दिया उससे भी बहुत हद तक आपकी conceive होने के chances बन सकते हैं क्योंकि उससे अंडे की quality बहतर होती है लेकिन हर किसी के पास avocado खरिदने का इतना पैसा नहीं होता है effort नहीं कर सकती है या उनके reach में इतनी जादा नहीं होती है क्योंकि बड़े बड़े शहरों में तो supermarkets में available होते हैं लेकिन छोटे शहरों में आपको avocado पूरे time सबजी market में नहीं मिलने वाला है तो उसके जो क्या alternate हो सकते हैं तो alternate आप क्या कर सकते हैं कि आप हरी पतेदार जो सबजिया होती है फल होते हैं उनका आप 7 करें वैसे फल लिजे जिसके अंदर vitamin C होता है जैसे कि berries या lemons इनका भी अगर आप इस्तमाल करती है तो भी आपके अंडे की quality काफ़ जादा बहतर हो third important चीज है कि आप seed cycling को circulate कर सकती है seed cycling के उपर separate मैंने एक video बनाई है तो उसको आप जरूर जाके देख लिजेगा हो सकेगा तो मैं उसकी link में end screen पर drop करूँगी तो उसको जरूर देख लिजेगा कि seed cycling भी आपको कितना help करती है आपके अंडे की quality को बहतर बढ़ाने के आप third important चीज क्या होती है कि seeds में include होता है sesame seed तो जिनको अगर बाकी seeds की knowledge नहीं है तो वो सिर्फ और सिर्फ अगर तिल के बीज का भी इस्तमाल करती है या अगर तिल के बीज नहीं ले सकती है या उसके साथी साथ अलसी के बीज लेना शुरूरात कर दें यानि कि flag seed को भी आ आपको जरूर करना चाहिए और कोशिश करें कि आपको पानी का पर्याप्त मातरा में आपको पानी जरूर पीना चाहिए जो कि fourth point है क्योंकि अच्छे मातरा में अगर आप पानी पीती है तो जितने भी toxins अगर आपकी body में बन रहे है in terms of अगर आप फिब्रॉइड है या क्योंकि reproductive अंगों में अगर blood का circulation अच्छा बनेगा तो उनकी जो functioning है वो काफी अच्छी होती रहेगी तो आप body के जो blood का circulation है उसको अच्छा बनाने के लिए fifth important चीज़ क्या होती है कि आपको garlic का इस्तमाल जरूर करना जाहिए जो garlic होती है वो एक thinner का का काम करती है blood को पतला करने का काम करती है तो garlic का इस्तमाल करने से आपके पूरे अंगों में अच्छी तरह से खुन का प्रवा हो जाता है जितना अच्छा खुन का प्रवा होगा उतना ही आपके सारे अंगों का जो functioning है अगर त्यूब की blockages किसी को हलकी है या बिल्कुल mild है उनकी blockages भी खुल जा अगर आप नियमित तौर पे पीती है उससे भी आपकी अंडे की quality बहतर बनती है अगर एक्स्ट्रा सॉल्ट अगर आप एड़ करते हैं अपने भोजन में उस तरह की चीजों का अगर आप अवोईड करते हैं वह जादा तली भुनी चीजों का अवोईड करते हैं उससे भी आपकी अंडे की quality काफी जादा बहतर बनती है होफुली आपको आज की इस वीडियो में काफी जादा अच्छी जनकारी मिली अगर जनकारी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर दीजिगा चैनल पने हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें और मुझे इं भूले थैंक यू सुमच पर वाचिंग वैंस्पाइब वल्ट